हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल LLbvideos में। आज हम बात करते हैं भारतीय दंड संहिता यानी आईपीसी की धारा 401 की। क्या आईपीसी की धारा 401 क्या कहती है और इसमें कितना सजा का प्रावधान है?
अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप अभी कर लीजिए, साथ में ऑल नोटिफिकेशन बटन को ऑन रखिए। जब भी मैं कोई नई वीडियो अपलोड करूँ तो आप उसे अपडेट होते रहें। और यदि वीडियो अच्छी लगे तो आप वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर कीजिए। चलिए जानते हैं
आईपीसी की धारा 401 क्या कहती है।
जब भी कोई व्यक्ति डाकुओं की गैंग में शामिल होने के लिए जाता है तो वह एक गंभीर अपराध माना जाता है और उसके ऊपर आईपीसी की धारा 400 लगाई जाती है। उसी तरह अगर कोई व्यक्ति चोरी भी नहीं करता है तो क्या वह अपराधी होता है या फिर लुटेरा हो सकता है? जी हाँ, वह चोर या लुटेरा हो सकता है अगर वह गिरोह का सदस्य हुआ। अगर वह सदस्य पहले उस गिरोह में शामिल होकर चोरी या लूट कर चुका है तो वह भी लूट चोरी का अपराधी होगा। भारतीय दंड संहिता 1860 की धारा 401 की परिभाषा की बात करें तो अगर कोई व्यक्ति चोरी करता है या फिर गिरोह का सदस्य ही होता है और बस चोरी करने में या लूट करने में सहायता करता है, बल्कि चोरी भी नहीं करता है, तो ऐसा करने वाला व्यक्ति आईपीसी की धारा 401 के तहत दोषी पाया जाएगा। भारतीय दंड संहिता की धारा 401 के अनुसार अगर सजा की बात करें तो इसमें अपराधी को सात वर्ष का कठोर कारावास या फिर आर्थिक दंड से दंडित किया जाएगा। यह गैर जमानती अपराध है, इसमें अपराधी को जमानत लेने का अधिकार नहीं होता और यह एक संज्ञेय अपराध है और ये प्रथम मजिस्ट्रेट द्वारा विचारणीय है। ये अपराध समझौता करने योग्य नहीं है। यदि आपको वीडियो अच्छी लगी है तो ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियो के लिए आप LLbvideos को फॉलो करें, चैनल को सब्सक्राइब।